अनन्या पांडे से लेकर करण देओल तक इस साल कई स्टार किड्स bollywood में एंट्री लेने वाले हैं। इन्हीं के साथ भोजपुरी सिनेमा के सुपरस्टार और बेहतरीन एक्टर रवि किशन की बेटी भी एक्टिंग डेब्यू करने जा रही है। रवि किशन की बेटी रीवा फिल्म सब कुछ मंगल है से bollywood में डेब्यू करेंगी। इस फिल्म में पद्मिनी कोल्हापुरी, अक्षय खन्ना, प्रोड्यूसर प्रदीप शर्मा के बेटे प्रियांक अहम रोल में नजर आएंगे। ये फिल्म एक सिचुएशनल कॉमेडी होगी और इसकी शूटिंग झारखंड में होगी। रिपोर्ट्स की माने तो शूटिंग मार्च महीने से शुरू हो सकती है। रीवा की डेब्यू फिल्म करण कश्यप के डायरेक्शन में बन रही है, जिसे नितिन मनमोहन की बेटी प्राची प्रोड्यूस करने वाली है। रीवा के डेब्यू की खबर ट्रेड एनालिस्ट तरन आदर्श ने ट्वीट के जरिए साझा की। तरन ने रीवा की तस्वीर शेयर करते हुए बताया, रवि किशन की बेटी रीवा फिल्मों में डेब्यू करने वाली है। अपनी पहली फिल्म को लेकर एक्साइटेड रीवा ने बताया, मैं उस वक्त लॉस एंजलिस और लंदन घूम रही थी जब बेग अंकल ने मुझे फोन किया और कहा कि नितिन अंकल एक फिल्म के लिए मुझसे मिलना चाहते हैं। पापा की शुरुआती कुछ फिल्मों से मैं एक नितिन अंकल के साथ ही थी। मैं अपना फिल्मी सफर एंजॉय कर रही हूँ और काफी कुछ सीख भी रही हूँ। ये फिल्म मेरे लिए एक ऐसा तोहफा है जिसकी मुझे उम्मीद नहीं थी। बहरहाल अब पूरा bollywood इंतजार कर रहा है रीवा के इस डेब्यू फिल्म का।